स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 में मुख्य अतिथि के रूप में किसने भाग लिया? ए. संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति, बी. नेपाल के राष्ट्रपति, सी. संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति, डी. इजराइल के प्रधानमंत्री। आंसर ए. संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति। एक्सप्लेनेशन। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान ने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया, जो भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच गहरे संबंधों का प्रतीक है। वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन के दसवें संस्करण का आयोजन 10 से 12 जनवरी तक गांधीनगर में होगा। इस वर्ष के सम्मेलन का विषय गेटवे टू द फ्यूचर है। सम्मेलन में चौंतीस देश और 16 संगठन शामिल होंगे। अगला प्रश्न।
नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? ए. मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना। बी. मंगल ग्रह पर इंसानों को भेजना। सी. इंसानों को चाँद पर वापस भेजना। डी. क्षुद्रग्रहों की खोज। आंसर सी. इंसानों को चाँद पर वापस भेजना। एक्सप्लेनेशन। आर्टेमिस कार्यक्रम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा निर्देशित एक अंतरिक्ष कार्यक्रम है जिसका प्राथमिक लक्ष्य हमारे चाँद पर फिर से मनुष्यों को भेजना, खासकर उसके दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचाकर वापस लाना है और उसके बारे में और ज़्यादा जानकारी जुटाना है। अगला प्रश्न, विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? ए. हिंदी कवियों का सम्मान करना। बी. हिंदी संस्कृति को पहचानना है। सी. हिंदी साहित्य का जश्न मनाने के लिए। डी. विदेशों में हिंदी भाषा को बढ़ावा देना। आंसर डी. विदेशों में हिंदी भाषा को बढ़ावा देना। एक्सप्लेनेशन। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी 2024 को मनाया गया। विश्व स्तर पर हिंदी भाषा के उपयोग को बढ़ावा देने के लक्ष्य के साथ हिंदी भाषियों के योगदान का सम्मान करने, भाषा के महत्व को समझने और लोगों को इसके महत्व के बारे में बताने के लिए मनाया जाता है। ऐसे में हम सभी को मिलकर निर्धारित तिथि पर विश्व हिंदी दिवस मनाना चाहिए ताकि युवा पीढ़ी को इसके बारे में पता चले। अगला प्रश्न।
गेब्रियल अटल किस उम्र में आधुनिक फ्रांसीसी इतिहास में सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने? ए चालीस, बी चौंतीस, सी तीस, डी सैंतीस। आंसर बी चौंतीस। एक्सप्लेनेशन। चौंतीस वर्षीय गेब्रियल अटल फ्रांस के सबसे कम उम्र के और समलैंगिक प्रधानमंत्री होंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने मंगलवार को अपने करीबी शिक्षा मंत्री गेब्रियल अटल को वर्तमान प्रधानमंत्री एलिजाबेथ के इमिग्रेशन के मुद्दे पर राजनीतिक तनाव बढ़ने की वजह से इस्तीफा के बाद नए प्रधानमंत्री रूप में चुन लिया है। अगला प्रश्न, सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? A Varanasi, B Kolkata, C Patna, D Nashik. Answer D Nashik. Explanation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जनवरी को महाराष्ट्र के नासिक में 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे और देश के युवाओं को संबोधित करेंगे।
इस वर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस कई सरकारी विभागों के सहयोग से पूरे भारत के जिलों में युवा मामलों के विभाग के सभी क्षेत्रीय संगठनों द्वारा मनाया जाएगा। 12 जनवरी 2024 को स्वामी विवेकानंद की जयंती है और इसे राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है।